आप मीडिया के जो आले नुमाइंदे हैं, मैं आपके ज़रिए ये मैसेज अपने अभिभावकों को देना चाहता हूँ कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पे आते हैं वो अपने ऊपर भरोसा रखें और किसी भी टाउट या ब्राइब लेके, पैसा लेके जो लोग बच्चों को ये बहकावे में लाएं कि हम आपका भर्ती करवा देंगे, आपका मेडिकल पास नहीं है, हम आपका मेडिकल करवा देंगे, तो इस टाइप के झांसे में वो ना आए। और मैं यकीनन बोलता हूँ कि जो सिस्टम हम फॉलो करते हैं उसमें कोई भी बिना मेरिट के उसमें सेलेक्ट नहीं हो सकता।
लगभग पिछले 3 साल से ट्रेनिंग करा रहे सर, और लगभग 350 से प्लस बच्चे इंडियन आर्मी में agniveer में अभी तक जॉब ले चुके हैं।
आप पैसे भी लेते हो?
नहीं sir, free of cost training है, टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट है।
खेलने कूदने का समय है, बट मौत का शौक पाले हैं सर, मौत का शौक पाले हैं, इसीलिए अपना जो जुनून है, जज्बा है, तैयारी किए हैं देश के लिए, देश के लिए ही मरेंगे।
नमस्कार, एसएमपी न्यूज झारखंड में आप सभी का स्वागत है। देखते हैं आज क्या कुछ है खबरों में खास। झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में 1 जुलाई 2023 से 9 जुलाई 2023 तक भारतीय सेना के लिए अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीरों की रैली बहाली प्रारंभ और भारतीय सेना के वरीय अधिकारी ने कही बड़ी बात। तो वहीं गुमला के एक युवक के प्रयास से लगातार झारखंड के कई युवा बन रहे हैं भारतीय सेना का हिस्सा। क्यों कह रहे हैं हम आगे आपको सुनाएंगे। आपको बताते चलें, 1 जुलाई से 9 जुलाई तक agniveer का चयन भारतीय सेना के द्वारा मोराबादी मैदान में किया जाना सुनिश्चित किया गया है। इसमें दौड़, शारीरिक जांच आदि शामिल रहेंगे। आपको बता दें, देश के अलग अलग हिस्सों में agniveer के लिए चयन का प्रक्रिया चल रहा है। agniveer के चयन का प्रक्रिया बिल्कुल वैसा ही होगा जिस तरह से सेना या अन्य बलों के लिए किया जाता है। इसमें सेना के तीनों अंग के लिए बहाल किया जाएगा। जानकारी के अनुसार 66,000 पदों पर नियुक्ति की जानी है। इसमें उम्र सीमा 17 वर्ष 6 माह से लेकर 21 वर्ष तक के युवा इसमें भाग ले सकते हैं। 4 साल के लिए समयावधि के लिए चयन किया जा रहा है, जिसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। तो वहीं बात करें आज मोराबादी मैदान की, तो झारखंड के विभिन्न जिलों से युवा मोराबादी पहुंचे। उन्होंने कही है बड़ी बात इस बहाली को लेकर। आइए बात करते हैं उन युवकों से। तो वहीं सेना के उच्च अधिकारी ने क्या कुछ कहा, सुनते हैं और देखते हैं खबर को विस्तार से।
हमारी एकेडमी इधर ही चलती है सर। हम लोग free of cost Indian army वाले सभी बच्चों को ट्रेनिंग कराते हैं, जिसमें अभी इस बार agniveer वाले बच्चों में हम लोगों के लगभग 170 के आसपास में ऑल डिस्ट्रिक्ट से बच्चे पार्टिसिपेट करने वाले हैं agniveer के दौड़ में, जिसमें अभी जी रांची से नहीं सर, हम गुमला से हैं, यहाँ रह के बच्चों को ट्रेनिंग कराते हैं।
यहीं रांची में रहकर ट्रेनिंग कराते हो?
जी मोराबादी में सर।
कब से करा रहे हो आप?
लगभग पिछले 3 साल से ट्रेनिंग करा रहे सर, और लगभग 350 से प्लस बच्चे इंडियन आर्मी में agniveer में अभी तक जॉब ले चुके हैं। अभी इसमें फिजिकल प्रोसेस होना है, अभी यहाँ पे चल रहा है, जिसमें 1600 मीटर का रनिंग है फिजिकल के साथ में, उसी में पुलअप्स है, जिगजैग है और लॉन्ग जंप है 9 फीट का। उसके बाद में इन लोगों का जो होता है PST, height, wait और चेस्ट मेजरमेंट होता है। उसके बाद में लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। उसके अगले दिन इन लोगों का मेडिकल होगा, उसके बाद इन लोगों का फाइनल मेरिट आएगा। कॉस्ट
agniveer को लेकर क्या कहोगे आप? जैसे कि आपने देखा होगा बीच में किस तरह से विरोध चल रहा था।
बेस्ट है सर agniveer, एक तरह से देश के लिए अगर देखा जाए, अगर इंडिविजुअली होके ना देखा जाए तो देश के लिए बहुत ही बेहतर है, बहुत ही बेहतर स्कीम भी है कि इससे एक तरह से बहुत सारे युवा भी क्या होता है कि जिनको, जैसे हम लोग कोरिया वगैरह में जानते हैं कि 3 साल का जॉब आपको इंडियन आर्मी में या फिर देश सेवा के लिए करना ज़रूरी है। यहाँ है कि आप 4 साल, कम से कम 4 साल करने के बाद में वापस आ सकते हैं, अपना जो देश सेवा है वो मोटिव को कंप्लीट करने। अगर आप एज ए इंडिविजुअली ना देखें, देश के लिए देखें तो बहुत ही बेहतर है। अगर आप इंडिविजुअली देख रहे हैं, एज ए जॉब बेसिस पर देख रहे हैं इंडियन आर्मी को, तो वो आपके लिए बेहतर नहीं है। क्योंकि लास्ट जब बिपिन रावत सर थे उस समय भी उन्होंने कहा था कि इंडियन आर्मी कोई जॉब का सोर्स नहीं है, वो सेवा का भावना है। इधर जो पैसा भी मिलता है वो एज ए स्कॉलरशिप के टाइप से है, वो आप उसको तनख्वाह मत समझिए, वो आपका सिर्फ मेंटेनेंस के लिए पैसा मिलता है। अगर आपको जॉब करना है तो रेलवे में है, SSC GD में है, तो वो सब चीज़ है सर। इंडियन आर्मी agniveer बहुत ही बेस्ट स्कीम है बच्चों के लिए। और एक तरह से कहा जाए कि अगर 17.5 साल का बच्चा 22 साल 23 साल होते होते 25-30 लाख का मालिक बन जाता है तो बहुत ही बड़ी बात है। रोशन कुमार सर।
आप लोग कहाँ से चल के आ रहे हो?
अभी तो हम लोग आए हैं दुमका से, दुमका जिला से हम लोग हैं।
दुमका से।
हाँ, और तो इधर अभी
इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, हंसो मत, इधर आ जाओ।
शाम हो गया है, तो अभी खाना वाना खाने की व्यवस्था कर रहे हैं।
इसके पहले वाले बारे में भी आए थे आप?
हाँ, आए थे तो उस बार हमको हाइट में छांट दिया था।
अच्छा,
हाँ, तो इस बार थोड़ा हाइट।
हाइट बड़ा है।
हाँ, मेरा ये 19 होने वाला है।
क्या उम्र है आपका? 19।
हाँ,
तो पिछले बार जब आप छटा गए थे कैसा लगा था दिल में?
दिल में तो ख़राब लगा था, मेहनत बहुत किए थे और निकल गए तो फिर ख़राब लगबे करेगा। लेकिन इस बार तो पक्का देखते हैं अब जिस तरह होगा।
agniveer को लेकर के लगातार कई बच्चे कह रहे थे ये सबसे बेकार है।
नहीं, ये बेकार नहीं है, ठीक है। अगर जो बंदा मेहनत करता है उसके लिए बेकार नहीं है, क्योंकि इतना मेहनत करके 4 साल का नौकरी हर किसी के बस के बात नहीं है, हर कोई नहीं ले पाएगा। जिसको लगता है जो नहीं ये बेकार है तो वो अपना दूसरा जॉब देख सकता है, लेकिन हम लोग के लिए अच्छा है, क्योंकि हम लोग पूरा गांव से बिलोंग करते हैं, तो ये काफ़ी।
क्या नाम हुआ आपका?
हाँ, मेरा नाम बिट्टू राउत है।
तो जो विरोध कर रहे थे उनको क्या कहोगे?
और नहीं, जो विरोध कर रहा है वो गलत बात है, ठीक है। उनको लिए हम किसी को दोषी नहीं ठहराएंगे।
हाँ सही बात,
हाँ, लेकिन जो विरोध कर रहा है वो उसके लिए वो अपना कुछ मन में सोच के विरोध करता होगा, लेकिन।
बड़ी बात कही इन्होंने। आप कहाँ से हो?
मैं जामताड़ा जिला से हूँ।
जामतारा से हो आप?
जामताड़ा भाई साइबर क्राइम के लिए जाना जाता है, लेकिन वहां से यदि बच्चे आ रहे हैं देश की सेवा करने के लिए तो ये बड़ी बात है। चलिए, क्या कहोगे आप ये agniveer को लेकर?
देखिए, हम लोग का जब बचपन से सपना था कि फौज में जाने का, ठीक है, बट जब 4 साल हो चाहे परमानेंट हो, बट हम लोग को तो फौज में जाना है, यही कहेंगे हम। वर्दी
वर्दी पहनना है, बस।
वर्दी पहनना है
हम लोग एकेडमी से ट्रेनिंग किए हैं।
दुमका फिजिकल एकेडमी में करते हैं।
दुमका फिजिकल एकेडमी है दुमका में, वहीं से हम लोग ट्रेनिंग करके आए हैं।
पैसे भी कुछ लेते हैं वो लोग?
नहीं, Free of cost.
free of cost.
हमारे जो सर हैं वो एक्स मार्कोस कमांडो हैं।
अच्छा।
और वही हम लोग को ट्रेनिंग कराते हैं।
तो अति सुदूरवर्ती क्षेत्र जिसे हम कहते हैं ग्रामीण क्षेत्र, कुछ ऐसे गांव से लोग आए यहाँ पे आए हुए हैं जो शायद हम लोग भी पहली बार नाम सुन रहे हैं। पहले आप लोग बताएं कहाँ से आप लोग हैं?
दामपाड़ा से।
दामपाड़ा,
घाटशिला। घाटशिला।
घाटशिला इसके पहले बहाली में आए थे आप?
जी। नहीं आए हैं, इस बार पहले बार आए हैं।
क्या कहोगे, कितना अच्छा है कितना खराब है?
हाँ, बहुत अच्छा ही कहेंगे और क्या कहेंगे, ठीक ही कहेंगे मेरे हिसाब से।
चलिए, क्या नाम है आपका?
बासत माड्डी।
आप कहाँ से हो?
हम भी दामपाड़ा से ही हैं। क्या कहेंगे,
इस बहाली को लेकर पहले वाले में आए थे?
हाँ, आए थे, एक बार आए थे।
क्या हुआ था
उसमें? दौड़ में तो निकल गए थे, लेकिन छाती में छाट गए, कम हो गया।
कम था, बढ़ा के आए हो आप?
हाँ, हाँ, कोशिश करेंगे इस बार। नहीं, ट्रेनिंग नहीं लेते हैं, नहीं, घर ही में।
जिस क्षेत्र से आप आते हो कैसा एरिया है?
वो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे। हाँ, पहाड़ है, पूरा पहाड़। नहीं नहीं है उधर, कुछ नहीं है उधर, सिर्फ आम इंसान रहते हैं। वो खेती करते हैं, खेती करके जीवन यापन करते हैं हम लोग।
और यदि हम बात करें बिजली वगैरह का?
बिजली है वो उधर, हाँ, अभी भी नया नया बना है, डीबीसी बना दिया है इसका।
नया बना है। चलिए, क्या नाम हुआ?
मेरा नाम है पलूराम माडी।
चलिए, आप कहाँ से हो?
मैं भी दामपाड़ा से हूँ।
क्या कहोगे आप?
ये अच्छा है।
घर की स्थिति कैसी है?
घर का स्थिति काफ़ी ऐसा अच्छा नहीं है, दिक्कत है, कमाने वाला कोई नहीं है, पिताजी भी किसान है।
खेलने कूदने का समय है, बट मौत का शौक पाले हैं सर, मौत का शौक पाले हैं, इसीलिए अपना जो जुनून है, जज्बा है, तैयारी किए हैं देश के लिए, देश के लिए ही मरेंगे।
बड़ी बात कही इन्होंने, बलिदान देश के लिए।
आप लोग सोचते हैं कि 4 साल का नौकरी है, वही लोग सोचते हैं जिनको कि पैसा से मतलब है और देश से उतना ये नहीं है, और जिनको देश से शौक है, अपना जज्बा है अपना देश संभालने का, उनके लिए 4 साल या 4 दिन काफ़ी है। Yes sir.
बड़ी बात कही आपने। कहाँ से हैं आप?
सब हम यहाँ भुसार जामुटोली गाँव पड़ता है और ब्लॉक किसको और लोहरदगा जिला से है।
लोहरदगा जिला से हैं।
हाँ, विजय महली नाम है मेरा।
विजय महली, इन्होंने जो कहा बड़ी बात कही है। आप कहाँ से हो आप?
हम भी लोहरदगा से हैं।
लोहरदगा से हैं।
Yes sir.
जो इन्होंने कहा कि वो 4 दिन हो या 2 दिन हो या 4 साल हो या 16 साल हो, देशभक्ति का जुनून है तो 4 दिन ही और 2 दिन ही काफी है। क्या?
हाँ, काफ़ी है।
कुछ ऐसा भी आपने मन बनाया है?
क्या चीज़?
पैसा या देशभक्ति?
अगर पैसा का सोचते तो अभी इतना रनिंग करके इतना आए भी नहीं करते।
कोई और रास्ता, मतलब कोई और करियर चुनते हैं और उसमें फोकस करते हैं।
बिल्कुल, इन बच्चों का जो कहना है और इनके जो सर पे जुनून चढ़ के साहब बोल रहा है कि देशभक्ति का जुनून है, नौकरी तो हम कहीं से भी ले सकते हैं, लेकिन देश सेवा सबसे बड़ा सेवा है। क्या कहेंगे आप, कहाँ से हैं?
हम भी लोहरदगा जिला से हैं सर।
क्या कहेंगे आप?
बस मेरा बचपन में मेरा माँ बाप सब सैनिक है, तो बचपन से भी मेरा जुनून।
क्या बात है, आप तो मेरे जोरे निकले, आप तो मेरे जोरे निकले। मेरे दोनों भाई आर्मी में, मेरे पिताजी आर्मी में, और आपके भी परिवार के
सभी आर्मी में है, तो मेरा भी बचपन से एकदम जोश जुनून भर गया है कि आर्मी में जाना है और कहीं नहीं जाना है, डिफेंस लाइन में जाना है केवल, आर्मी में केवल।
मोराबादी ग्राउंड रांची, जहाँ पे कि हम अग्निवीर रिक्रूटमेंट रैली को 1 जुलाई से 9 जुलाई तक करने जा रहे हैं। इस अवसर पर मैं आप सबको स्वागत करता हूं। इस साल अग्निपथ स्कीम को और एफिशिएंट बनाने के लिए हमने शुरुआत में ऑनलाइन रिटन एग्जाम का इंतजाम किया। इसको हम ऑनलाइन CE बोलते हैं और ये एग्ज़ाम 17 अप्रैल से लेकर 26 अप्रैल तक अपने अपने सेंटर्स में चला और झारखंड में ये सेंटर्स धनबाद में था, हजारीबाग, जमशेदपुर और रांची में रखे गए थे। तो वहाँ पे जो अग्निवीर में भर्ती होना चाहते हैं उन बच्चों ने जाके, कैंडिडेट्स ने जाके सबसे पहले इस बार अपना रिटन एग्जाम ऑनलाइन दिया और इससे कैंडिडेट्स को एक मौका मिला कि वो अपने चॉइस के मुताबिक रिटन एग्जाम के लिए सेंटर चूज कर सकें। बल्कि इस बार कुछ कैंडिडेट्स ने अपना online written exam out of state भी दिया अपने सहूलत के मुताबिक, यानी कि झारखंड का कोई कैंडिडेट अगर उसकी ऐसी कोई ज़रूरत थी तो वो आउट ऑफ स्टेट भी किसी और जगह भी अपेयर हुआ अपने रिटन एग्जाम के लिए। और इस रिटन एग्जाम के बाद जिन कैंडिडेट्स को उनके एग्जाम में परफॉर्मेंस के मुताबिक शॉर्टलिस्ट किया गया है, अब उन कैंडिडेट्स को हम अपने रिक्रूटमेंट प्रोसेस के सेकंड स्टेज फिजिकल टेस्ट और सिलेक्शन के लिए हम यहाँ बुला रहे हैं। तो ये वाला जो हिस्सा है इसमें कल से शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स बच्चे आएंगे और उनको हम यहाँ पे फिजिकल के जो टेस्ट होते हैं जिसमें 1.6 kilometre run, zigzag, chin ups, 9 feet ditch, ये सब, और उसमें जो क्वालिफाई कर जाएंगे या पास हो जाएंगे तो उनको फिर हम इसी जगह में उनको मेडिकल चेकअप भी कराएंगे और उनका हम मेडिकल टेस्ट भी लेंगे।
तो ये दोनों प्रक्रिया के लिए हम यहाँ पे मोराबादी ग्राउंड में मौजूद हैं और ये कल से शुरू होगा। रांची के इस मोराबादी ग्राउंड में ये रिक्रूटमेंट रैली को अंजाम देने के लिए मेरे ARO Ranchi, army recruiting office Ranchi के जो डायरेक्टर साहब हैं कर्नल राकेश कुमार साहब यहाँ पे बैठे हैं, उनके साथ में सूबेदार मेजर संदीप थपा और उनकी ARO Ranchi की जो टीम है, इन्होंने बहुत मेहनत करके इस कंडक्ट स्टेज में बंदोबस्ती कार्रवाई की है। इस बंदोबस्ती कार्रवाई में हमें इस मौसम के दौरान गर्मी और साथ में अब जैसे आप लोग देख रहे हैं बारिश के मौसम को भी मद्देनजर रख के हमें अपनी तैयारियां करनी पड़ रही है। इस रैली में 5 कैटेगरी के अभिभावक को हम टेस्ट करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। ये 5 agniveer के जो कैटेगरीज हैं वो हैं agniveer जनरल ड्यूटी जिसे हम जीडी बोलते हैं, agniveer टेक यानी कि टेक्नीशियन, agniveer एसकेटी जो कि स्टोर कीपिंग में कार्यरत रहते हैं, और उसी के साथ agniveer ट्रेड्समैन 10th class और साथ में 8th class. तो इन 5 कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको हम यहाँ पे उनका चयन करेंगे। ये एक निर्धारित शेड्यूल के मुताबिक किया जाएगा और ये शेड्यूल हमने कैंडिडेट्स को पहले ही बताया हुआ है और आपको भी प्रेस रिलीज़ के ज़रिए इतला किया गया है। 1 जुलाई को जो agniveer जनरल ड्यूटी के लिए जो बच्चे आएंगे, यानी कि कल जिनका चयन होगा, वो बच्चे झारखंड के Dumka district, east Singhbhum district, Garhwa, Jamtara और लोहारदागा के बच्चे कल यहाँ पे आएंगे। इसी प्रकार से 2 जुलाई को यानी कि परसों, उस दिन agniveer जीडी के लिए जो कैंडिडेट्स आएंगे वो होंगे बोकारो, गोड्डा, वेस्ट सिंहभूम और कोडरमा के डिस्ट्रिक्ट के बच्चे होंगे। इसी प्रकार से हर दिन का शेड्यूल बनाया हुआ है और उसकी इतला आपको समय समय पर मिलती रहेगी। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बारिश को मद्देनज़र रख के हमने ये व्यवस्था की हुई है और अगर ऐसी कोई बात होती है, ज़रूरत के मुताबिक होती है, तो हो सकता है कि हम अपने शेड्यूल को थोड़ा सा मॉडिफाई करें ताकि अगर बारिश से कोई हमको रुकावट आती है तो उसको भी हम लेके अपने शेड्यूल में माइनर तब्दीली कर सकते हैं।
आखिर में मैं आप सबके माध्यम से, आप मीडिया के जो आले नुमाइंदे हैं, मैं आपके ज़रिए ये मैसेज अपने अभिभावक को देना चाहता हूँ कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पे आते हैं वो अपने ऊपर भरोसा रखें और किसी भी टाउट या ब्राइब लेके, पैसा लेके जो लोग बच्चों को ये बहकावे में लाएं कि हम आपका भर्ती करवा देंगे, आपका मेडिकल पास नहीं है, हम आपका मेडिकल करवा देंगे, तो इस टाइप के झांसे में वो ना आए। और मैं यकीनन बोलता हूँ कि जो सिस्टम हम फॉलो करते हैं उसमें कोई भी बिना मेरिट के उसमें सेलेक्ट नहीं हो सकता। हमारे सिस्टम में बहुत सारे चेक्स और बैलेंसेस हैं और वो विभिन्न लेवल में हैं, विभिन्न स्टेजेस में हैं, तो उनके थ्रू जो बच्चा डिज़र्व नहीं करता है वो नहीं हो सकता। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप अपने तरीके से बच्चों को यकीन दिलाएं कि वो अपने ऊपर भरोसा रखें और उनको यकीन होना चाहिए अपनी मेहनत के ऊपर, अपनी काबिलियत के ऊपर, यानी कि हुनर के ऊपर, और मेरिट बेस्ड है, उसी मुताबिक ये बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे। मेरा जो आप लोगों से शेयर करना था वो इतना ही है। और यहाँ सब आप जो आए हैं, आप लोगों को मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ हमारे प्रेस रिलीज़ में आने के लिए। एज के लिए क्राइटेरिया पिछले साल दिया गया था, क्योंकि कोविड के चलते 1-2 साल से भर्ती नहीं हो पाई थी, तो पिछले साल बच्चों को 2 साल का एज का रिलैक्सेशन दिया था। जो एज लिमिट है 21 साल का है, तो पिछले साल 23 साल तक अलाउ किया था। इस बार नहीं है, अब हम बैक टू नॉर्मल हैं, तो 21 साल का जो एज लिमिट है उसी पे ही चलता है।
तो आज की खबर में बस इतना ही। बने रहे एसएमपी न्यूज के साथ, अपना ख्याल रखें क्योंकि आपसे हम, आप है हमारी ताकत। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक जरूर करें। तो वहीं विस्तृत खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।